लॉरेंस बिश्णोई के खास गुर्गे गोल्डी बराड को केंद्र सरकार ने आतंकी खोशित कर दिया है कनाड़ा में बैठा गोल्डी पंजाब में हत्यार रंगदारी और हत्यार तसकरी में लिप्त है मुसे वाला हत्याकांड समेत कई वारदातों में भारती एजंसियों को गोल्डी बराड की तलाश है कनाड़ा में रहते हुए भारत में आपराधिक गतिविदियों को अंजाम देने वाले गैंग्स्टर गोल्डी बराड के खिलाफ केंद्र सरकार ने अब बड़ा एक्शन ले लिया है उसको गैर कानूनी गतिविदिया रोक्ताम अधिनियम यूए पीए के तहत आतंकवादी घोशित किया गया है कोख्याद गैंग्स्टर लॉरेंस बिशनोई के राइट हैंड कहे जाने वाले गोल्डी को पंजाबी सिंगर सिद्धू मुसे वाला मडर केस का मास्टर माइन बाना जाता है उसके इशारे पर ही बिशनोई गैंग के गुर्गों ने सिंगर की हत्या की थी भारत सरकार ने गोल्डी बराड को आतंकी खोशित कर दिया है भारत सरकार ने फैसला यूवे पीए के तहत लिया है ग्रिह मंत्राले की ओर से जारी नोटिस में कहा गया है कि गोल्डी बराड प्रतिबंधित खालिस्तानी संगठन वबबर खालसा इंटरनेशनल से जुड़ा है वह भारत में कई बड़े अपरादों में शामिल रहा है फिलाल गोल्डी बराड कनाडा में है और वहीं से अपनी अपराद की दुनिया को आपरेट कर रहा है पंजाबी सिंगर सिद्धुमूसे वाला की हत्याकांड का मास्टर माइन भी गोल्डी बराड को बताया जाता है पंजाबी सिंगर सिद्धुमूसे वाला की हत्या के बाद गोल्डी बराड ने इस हत्याकांड की जिम्मेदारी ली थी गोल्डी बराड पंजाब के मौजूदा Most Wanted Gangster में से एक है और फिलहाल कनाड़ा में रह रहा है माना जाता है कि वा कॉलेज का एक Drop Out छात्र है और पढ़ाई छोड़ने के बाद से ही अपराद की दुनिया में सक्री है साल 2019 में गोल्डी बराड स्टुडेंट बीजा पर पढ़ाई करने के लिए कनाड़ा गया था वा भारत के कई नेताओं को धमकी भरे कॉल करने फिरोती मांगने और बेभिनन सोशल मेडिया प्लेटफॉर्मों पर हत्याओं के दाओं को पूस्ट करने के लिए भी जाना जाता है गैंग्स्टर गोल्डी बराड को केंद्री ग्रिहमंतराले ने सुमवार को आतंकी घोशित कर दिया है इससे पहले लकबीर सिंग लंडा को भी केंद्र सरकार आतंकी घोशित कर चुकी है ये दोनों कनाडा में छिपे हैं पंजाब में रंगदारी और सीमा पार से हत्यार और नशे की तशकरी भी करते हैं गोल्डी बराड कुख्यात गैंग्स्टर लॉरेंस बिश्णोई का खास साथी है पंजाबी गायक से धुमूसे वाला की हत्या के बाद गोल्डी बराड ने ही सोशल मेडिया पर हत्या की जिम्मेदारी ली थी बराड लॉरेंस बिश्णोई गिरूह का है और उसके खिलाफ हत्या, हत्या के प्रयास और हत्यारों की तसकरी जैसे लगभग 13 मामले दर्ज हैं उसके खिलाफ इंटरपूल रेड कॉर्नर नोटिस भी जारी कर चुका है सितंबर महिने में गोल्डी बराड के ठीकानों पर पुलिस ने चापे मारी की थी वही राजट्री जाच एजनसी एनाईय ने भी बराड से जुड़े लोगों के ठीकानों पर चापे मारी कर चुकी है वीडेडेस्क अमरुजाला.डॉट कॉम अगर आप ये वीडियो यूट्यूब पर देख रहे हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दबाना ना भूलें अगर आप फेस्बुक पर ये वीडियो देख रहे हैं तो हमारे पेज को लाइक करें